क्यार पनाम हम है राव भाहिरा और दोस्त प्रवीन मिस्त्रा बुलबुल आ एगो फेर एपिसोड लेके आगेल बनी चे पहले समसल लाइब जेखी अपलेको दुरकार खंगर नाम्र प्रड़त शोचल इलपाक आवर्डर, मिस्त्रार तरह, तान थाइब लुप्तव फिर भी बनी जाएगक वो अइसन सिवान जिला के मेरवा के कोईशन नौजवान के लगे जे करा लगे स्पेस्टल एगोई एनर्जी कहल जा सके ला अभी यहां के दिल्ली में वो बड़ा एवर्ड मिला लगा बहुत बड़ा फंक्शन में सबसे पहले बताईं की कोईशन कोईशन कारिकरम में रहुआ एवर्ड मिला ला जी बताएं कोईशन इवर्ड मिला ला अभी आजादी के अमरित महत्सव पचतरवा अमरित महत्सव पर आइकेंट फाउंडेशन द्वारा आयूजित कारिकरम था ये जो बुर्गाओं के लीला एम्बियेंस होटल में आयूज के चीफगेश थे सुरेंदर पाल जी जो इंडियन टेलिवीजन के एक्टर है बहुत ही फेमस एक्टर है और प्रधान मंतरी जी के सेक्रेटरी और रिटार्ड आईएस एसके नंदा जी इसके चीफगेश्ट थे उनहीं लोगों के दुवारा ये अवार्ड मुझे दिया ग कि मैं एक्टिव रहा हूं सुरू से ही मैं भारती चात्र सांसात का उत्तर प्रदेश स्टेट कॉडिनेटर भी रहा हूं और आए दिन बहुत सारे यूथ प्रोजेक्ट्स में मैं पार्टिसिपेट करता हूं हम लोग कुछ न कुछ सोचल एक्टिविटीज और्गनाइज करते रहते हैं और में ली उत्तर प्रदेश बिहार दुनों ही जगा पे ये एक्टिविटीज चलती रहती हैं और मैं बहुत सारे अलग-अलग सोचल वर्क्स एंजियो से जुड़ा हुआ हूँ जो आए दिन क कुछ न कुछ न कुछ न कुछ स्रमाज हीद के लिए एवेंट्स और्गनाइज करते रहते हैं आपन परिचया बता दिए मैं ओमकार तिवारी डिरेक्टर नॉर्थ केंपस इंटरनेशनल स्कूल फाउंडर प्रेसिडेंट नॉर्थ इंडिया एजुकेशनल एंड सोचल व कारिकरम किये जाते हैं समाज हीद के लिए राज घराना मेंस कलेक्शन और साड़ी सेंटर सेखर सिनेमा के बगल में आमरपाली हुटल के ठीक सामने हर तरह के साड़ी और मेंस कलेक्शन को मेरे तरफ से ये राम नौमी नौबर्ष की एक सुबकामना है वेश्वस्त रहे हैं खुशी रहे हैं आनंदित रहे हैं और सब मेल मिलाप से अपना जीवन बतित करें परिचय गुजी मैं विलाश गिरे बेग्या अनंदित रहे हैं प्रियंका ज्वेलर्स मेरवा नई बजार में इस्थित एगो उइसन ज्वेलर्स के दुकान जहां हर तरह के गहना रूरा के सुध रूप में मिली एक बार जरूर पधारी डाक्टर साकीब आजाद सिदिकी पटना के एको बहुत बड़ा नियूरो सर्जन जोन हर दूसरा और चोथा जुमेरात यानि की गुरुवार के सिवान में आवतानी हर तरह के नस से सम्मन्दित जोन रोगवा उकरा के देखातानी एक बार जरूर मिली बहुत भुत धन्यवाद